Latest exam GK में आप सभी का स्वागत है। चलिए पहला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा कहानी संकलन प्रसाद की कहानियों का संकलन नहीं है? विकल्प देखिए, प्रतिध्वनि, इंद्रजाल, अल्पमंजरी या फिर छाया। जल्दी से बताएं, किसी को भूलना नहीं चाहिए ये प्रश्न। कल ट्रिक से भी किया था। क्या जाएगा जी? विकल्प नंबर सी, ये गल्प मंजरी है। ठीक है, अल्प मंजरी लिखा गया, गल्प मंजरी है। ठीक है, गल्प मंजरी किसकी थी ये भी बताएं, सुदर्शन जी की। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कौन सी कहानी प्रसाद द्वारा रचित नहीं है? जल्दी से बताएं, कौन सी कहानी प्रसाद द्वारा रचित नहीं है? ममता, सालवती, प्रतिध्वनि या फिर सुजान भगत। जल्दी जल्दी उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? वेरी नाइस, ममता, सालवती और प्रतिध्वनि, ये तीनों ही कहानियां किसकी हैं? प्रसाद जी की। सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर डी, सुजान भगत। किसकी रचना है जी? प्रेमचंद्र जी की। अगला प्रश्न देखिए, बुद्ध गुप्त एवं चंपा किस कहानी के पात्र हैं? बुद्ध गुप्त और चंपा किस कहानी के पात्र हैं? देवव्रत, आकाशदीप पुरस्कार या फिर ममता। इसका सही उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी, आकाशदीप। अगला प्रश्न देखिए, अरुण एवं मधुलिका किस कहानी के पात्र हैं? इंपॉर्टेंट है जी। मंत्र, पंच पंच परमेश्वर, ममता या फिर पुरस्कार। जल्दी से उत्तर चुने, क्या उत्तर हो जाएगा? अरुण एवं मधुलिका किस कहानी के पात्र हैं? सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर डी के साथ पुरस्कार। पुरस्कार किसकी कहानी है? प्रसाद जी की। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, सिंहगढ़ विजय, पन्नाधाय, रूठी रानी, अम्बपालिका कहानियों के रचयिता का नाम बताएं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी। ठीक है, इसमें रूठी रानी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। विकल्प देखिए, प्रसाद जी, आचार्य चतुरसेन शास्त्री, उपेंद्र नाथ अश्क या फिर भगवती प्रसाद वाजपेयी। सही उत्तर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर बी, आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी। अगला प्रश्न देखिए, निशानियां और दो धारा किस लेखक की कहानी संग्रहों के नाम हैं? उपेंद्र नाथ अश्क, भगवती प्रसाद वाजपेयी, चतुरसेन शास्त्री या फिर राधिका रमन प्रसाद सिंह जी। जल्दी बताएं, निशानियां और दो धारा किसकी रचना है? ठीक है, किसकी है जी? विकल्प नंबर ए जाएगा, उपेंद्र नाथ अश्क जी की। प्रेमचंद युग का कौन सा कहानीकार सामाजिक यथार्थ को नग्न रूप में प्रस्तुत करने में सिद्धहस्त माना जाता था? जल्दी से बताएं।
युवाओं में इनका क्रेज बहुत ज़्यादा बढ़ गया था एक समय में, ठीक है। क्या उत्तर हो जाएगा? वेरी गुड, विकल्प नंबर डी, पांडे बेचन शर्मा उग्र जी। अगला प्रश्न देखिए, सतवीं के बच्चे किसकी कहानी संकलन है? मोस्ट इंपोर्टेंट है जी। राहुल सांकृत्यायन, रांगे राघव, चंद्रगुप्त विद्यालंकार या फिर उषा देवी मित्रा। बहुत बढ़िया, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर ए, राहुल सांकृत्यायन जी। अगला प्रश्न देखिए, कानों में कंगना किसकी प्रसिद्ध कहानी है? मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रेमचंद, कौशिक, सुदर्शन, राधिका रमन प्रसाद जी। कानों में कंगना किसके होगा? राधिका जी के, ठीक है। कानों में कंगना किसके? राधिका जी के। डबल क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा कहानी संग्रह उग्र जी का नहीं है? दोखज की आग, कहानी कौमुदी, इंद्रधनुष या फिर चॉकलेट। सही उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? दोखज की आग, इंद्रधनुष और चॉकलेट, ये सभी उग्र जी के कहानी संग्रह हैं, परंतु कहानी कौमुदी इनका नहीं है, ठीक है जी। अगला प्रश्न देखिए, अच्छा ये बताइए, कविता कौमुदी किसकी रचना थी? कविता कौमुदी किसकी रचना थी? जल्दी से बताएं। ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, प्रेमचंद युगीन कहानी की कालावधि क्या है? 1900 से 1916, 1916 से 1936, 1936 से 1950 या फिर इनमें से कोई नहीं। वेरी गुड, राम नरेश त्रिपाठी जी की। बहुत बढ़िया। क्या होगी जी सही उत्तर? क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी। क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी, 1916 से 1936, 1936 से 1950 प्रेमचंदोत्तर जी की थी, ठीक है जी। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इनमें से किस लेखक की भाषा लोकोक्तियों एवं मुहावरों का सटीक प्रयोग प्रचुरता में हुआ है? प्रेमचंद प्रसाद, सुदर्शन या फिर चतुरसेन शास्त्री जी। जल्दी से उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? बारह का क्या उत्तर होगा? बहुत बढ़िया, क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए, प्रेमचंद जी की। अगला प्रश्न देखिए, प्रेमचंद युगीन कहानी के संबंध में कौन सा तथ्य असत्य है? कहानी मानव जीवन से संबंधित हो गई है, पारिवारिक, सामाजिक, राजनीतिक समस्याओं का चित्रण होने लगा, व्यक्ति चरित्र एवं नारी की प्रमुखता दी जाने लगी तथा कहानियों में मनोविश्लेषण की प्रमुखता है। जल्दी से बताएं, इसका उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर डी, ठीक है। कौन सा तथ्य असत्य है इसमें? कहानियों में मनोविश्लेषण की प्रमुखता प्रेमचंद युगीन कहानी में, ठीक है। बाकी सभी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, प्रेमचंदोत्तर कहानी की समय अवधि क्या मानी जाती है? आ गया प्रश्न, प्रेमचंदोत्तर कहानी की समय अवधि क्या मानी जाती है? सही उत्तर क्या जाएगा?
जल्दी से बताएं। 1936 से 1950, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा। इनमें से कौन प्रगतिवादी कथाकार है? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? प्रेमचंद प्रसाद, यशपाल जी या फिर शास्त्री जी। क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर सी। क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर सी, यशपाल जी। अगला प्रश्न देखिए, पर्दा कहानी के लेखक कौन है? पर्दा कहानी, भीष्म साहनी, यशपाल, भगवती चरण वर्मा, मोहन राकेश। जल्दी से बताएं क्या हो जाएगा पर्दा कहानी। दोस्तों ये प्रश्न आप अच्छे से देख लीजिए, ठीक है, अच्छे से समझ कर कर लीजिए। एग्जाम में ये प्रश्न मोस्ट प्रोबेबली है आपसे पूछा जा सकता है। पर्दा कहानी के लेखक इनमें से कौन है? कौन है? यशपाल जी। ठीक है, यशपाल जी से आपको एक आधा प्रश्न जरूर आएगा, अच्छे से कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा कहानी संग्रह यशपाल जी का नहीं है? वो दुनिया, पिंजरे की उड़ान, फूलों का कुर्ता, बिप्तगा। जल्दी से बताएं क्या हो जाएगा। प्रश्न नंबर सतारह का उत्तर क्या होगा? वेरी गुड, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर डी। किसकी है? अज्ञेय जी की। बाकी वो दुनिया, पिंजरे की उड़ान और फूलों का कुर्ता ये किसकी है? यशपाल जी की। खितीन बाबू कहानी के लेखक कौन है? अज्ञेय, जैनेन्द्र, यशपाल या फिर इनमें से कोई नहीं। बहुत बढ़िया, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर ए, अज्ञेय जी। अगला प्रश्न देखिए, खच्चर और आदमी महत्वपूर्ण है। खच्चर और आदमी कहानी के लेखक कौन है? क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प नंबर बी, यशपाल जी। क्या जाएगा? यशपाल जी। खच्चर और आदमी किसकी है? यशपाल जी की। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा कहानी संग्रह अज्ञेय जी का नहीं है? बिप्तगा, कोठरी की बात, जयदेवल या फिर खंडर की आत्माएं। बहुत बढ़िया, खंडर की आत्माएं किसकी रचना है ये भी बताइए। बिप्तगा, कोठरी की बात और जयदेवल किसकी है? अज्ञेय जी की है। खंडर की आत्माएं किसकी है? ईला चंद्र जोशी जी की। ठीक है, जैसा नाम है वैसी ही इनकी रचनाएं हैं, पूरे जोश जोश में इन्होंने रचनाएं लिखी थी। ठीक है, खंडर की आत्माएं, ईला चंद्र जोशी जी। चौथे विवाह की पत्नी, बहुत बढ़िया, क्या बात है। किस कहानीकार की रचना है? जैनेन्द्र, अज्ञेय, ईला चंद्र जोशी या फिर यशपाल जी? बताएं। चौथे चौथे विवाह की पत्नी, लोगों को एक नहीं मिल रही यहाँ पर। चौथे विवाह की पत्नी, क्या उत्तर हो जाएगा? क्या जाएगा? विकल्प नंबर सी के साथ ईला चंद्र जोशी जी। चलिए अगला प्रश्न देखिए, किस कहानीकार की कहानियां मनोविज्ञान की दृष्टि से केस स्टडी सी प्रतीत होती हैं? महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर डी, ईला चंद्र जोशी जी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तेईस है, जीपी श्रीवास्तव की कहानियों में प्रधानता है, किस प्रकार की प्रधानता है जी? सामाजिक घटनाओं के यथातथ्य चित्रण की, प्रगतिवादी भावनाओं की, सेक्स एवं रोमांस की या फिर हास्य व्यंग की? जल्दी से बताएं। वेरी गुड, क्या उत्तर जाएगा प्रश्न नंबर तेईस का? डी, बहुत बढ़िया, हास्य व्यंग की प्रधानता है। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा कहानीकार हास्य व्यंग कथाकार की श्रेणी में नहीं आता? हरिशंकर परसाई, अन्नपूर्णानंद, जैनेन्द्र या फिर जीपी श्रीवास्तव। दोस्तों प्रश्न इसी प्रकार के आपको बनेंगे एग्जाम में, ठीक है, कहानी से संबंधित प्रश्न इसी प्रकार के बनते हैं। क्या उत्तर हो जाएगा? विकल्प नंबर सी, जैनेन्द्र जी। अगला प्रश्न देखिए, नई कहानी का प्रारंभ कब से माना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1940, 1950, 1960 या फिर 1975। मनोविश्लेषणात्मक, वेरी गुड। चलिए बताइए क्या उत्तर हो जाएगा? नई कहानी का प्रारंभ कब से माना जाता है? बहुत बढ़िया, कब से माना जाता है? 1950 ईस्वी से। अगला प्रश्न देखिए, भोगे हुए यथार्थ से जुड़ी होने से यह अधिक प्रमाणिक है, यह कथन कहानी के लिए है। तो किस कहानी के लिए है? प्रगतिवादी कहानी, मनोविश्लेषणवादी कहानी, प्रेमचंद युगीन कहानी या फिर नई कहानी। क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर सी, नई कहानी। ठीक है जी, उस समय का ही चित्रण, जो भी किसी के साथ बीती घटना है उसी को अच्छे तरीके से प्रस्तुत करना, ये नई कहानी में शुरू हुआ था, अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, नई कहानी जीवन के प्रति नया भाव बोध जगाती है, यह कथन किस आलोचक का है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, डॉक्टर नामवर सिंह, शिव प्रसाद सिंह या फिर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। देखिए दोस्तों, अगर इस प्रकार का प्रश्न आए और आपको पता ना लगे, ठीक है, कि ये प्रश्न कहाँ से लिया गया है, कैसा है, तो आपने इसे तुक्के के थ्रू कैसे लगाना है। देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल तो बिल्कुल नहीं होंगे यहाँ पर, ना ही हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। अब आपको लगेगा दो प्रश्न, दो ऑप्शंस में, बी और सी, ठीक है। शिव प्रसाद सिंह होगा क्या? नहीं होगा, ये आलोचक नहीं है, ठीक है। सबसे जो इनसे, इन सभी से जो ज़्यादा अच्छे आलोचक माने जाते हैं नई कहानी में, डॉक्टर नामवर सिंह जी, ठीक है। तो नामवर सिंह जी ने ये नई कहानी के बारे में कहा था, ठीक है। तो आप इस तरह किस कहानी में विषय की नवीनता के साथ साथ शिल्पगत नवीनता भी विद्यमान है?
प्रेमचंद युगीन, नई कहानी, मनोविश्लेषणवादी कहानी या फिर प्रगतिशील कहानी, जल्दी से बताएं। प्रश्न नंबर 28 का क्या हो जाएगा? किस कहानी में विषय की नवीनता के साथ साथ शिल्पगत नवीनता भी विद्यमान थी? क्या जाएगा? विकल्प नंबर सी, मनोविश्लेषणवादी। ठीक है, क्या हो जाएगा? मनोविश्लेषणवादी, सही कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा कहानी संकलन ईला चंद्र जोशी का नहीं है? इंपॉर्टेंट है। डायरी की नीरस पृष्ठ, आहुति, खंडर की आत्माएं या फिर शरणार्थी, जल्दी से बताएं क्या उत्तर जाएगा? ईला चंद्र जोशी जी का नहीं है शरणार्थी। चलिए अगला प्रश्न देखिए, काम भावना एवं यौन समस्या पर कहानियां लिखने वाले कहानीकार का नाम क्या है? ईलाचंद जोशी, आरसी सिंह, आरसी प्रसाद सिंह, चंद्रगुप्त जी या फिर भगवती चरण वर्मा। क्या जाएगा? विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीस का आरसी सिंह। वसीयत कहानी के लेखक का नाम बताएं। वसीयत कहानी के लेखक का नाम बताएं। चतुरसेन शास्त्री, जानकी बल्लभ शास्त्री, आरसी प्रसाद सिंह या फिर भगवती चरण वर्मा जी। जल्दी से उत्तर चुने। बहुत बढ़िया, क्या उत्तर जाएगा? वसीयत कि, किसकी है? भगवती चरण वर्मा जी की। अगला प्रश्न देखिए, अहम भ्रमसी भ्रमसी कहानी के लेखक कौन है? भीष्म साहनी, किशोर साहू, दिग्विजयेंद्र नाथ मिश्र निर्गुण या फिर अमरकांत। अहम भ्रामसी, क्या उत्तर हो जाएगा? प्रश्न नंबर बत्तीस का सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर ए, भीष्म साहनी। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से किसे यथार्थवादी कहानी वर्ग में नहीं रखा जा सकता? ईलाचंद्र जोशी, चंद्रगुप्त, भगवती चरण वर्मा या फिर जानकी बल्लभ शास्त्री जी। यथार्थवादी कहानी में ये तो बिल्कुल सीधा सीधा उत्तर हो जाएगा। प्रश्न नंबर तैतीस का सही उत्तर चुनिए। वेरी गुड, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर ए, ईला चंद्र जोशी जी। अगला प्रश्न देखिए, ईला चंद्र जोशी किस वर्ग के कहानीकार हैं? यथार्थवादी, आदर्शवादी, प्रगतिवादी या फिर मनो मनोविश्लेषणवादी। मोस्ट इंपोर्टेंट एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। वेरी गुड, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर डी, मनोविश्लेषणवादी। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पैंतीसवां, द्वितीय विश्व युद्ध की घटनाओं पर आधारित कहानी संकलन संगीनों का साया किसकी कहानियों पर कहानियों का संग्रह है? अज्ञेय, कमलेश्वर, प्रभाकर मावचे या फिर श्री राम शर्मा जी। जल्दी से बताएं क्या हो जाएगा। प्रश्न नंबर 35 का संगीनों का साया किसका है जी? विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा, प्रभाव मा, माचवे। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 36 मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हिंदी में शिकार कथाओं के लेखन का श्री गणेश किसने किया था? श्री राम शर्मा, प्रेमचंद, रामकुमार भ्रमर या फिर विभांशु दिव्याल जी। क्या उत्तर जाएगा? हिंदी में शिकार कथाओं के लेखन का श्री गणेश किसने किया था? जल्दी से उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? वेरी गुड, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर ए, श्री राम शर्मा जी। अगला प्रश्न देखिए, नई कहानी का सबसे बड़ा वैशिष्ट्य है कथा तत्व का हास। यह कथन किस आलोचक का है? जल्दी से बताएं। डॉक्टर नामवर सिंह, डॉक्टर नागेंद्र, गणपति चंद्रगुप्त या फिर प्रेमचंद जी। यहाँ पर कथा तत्व का हास दिया गया है। अगर कथा तत्व के हास की बात करेगा तो जिस पर्सन ने कहानियों से संबंधित बहुत ज़्यादा डीप लिखा होगा वही इसके बारे में बता सकता है। जल्दी से उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर डी, प्रेमचंद जी ने ये कहा था। ठीक है जी। अगला प्रश्न देखिए, नई कहानी से हमारा तात्पर्य उन कहानियों से है जो जीवन के लिए उपयोगी है और उनके लिए किसी न किसी नए पहलू पर आधारित है। यह कथन किस आलोचक का है? जल्दी से उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? प्रेमचंद, डॉक्टर नागेंद्र, कमलेश्वर या फिर मार्कंडे। क्या जाएगा? सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर बी, डॉक्टर नागेंद्र। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कहानी पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ था? 1950, 1955, 1960 या फिर 1975। क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर बी 1955। कहानी पत्रिका का प्रारंभ कब हुआ था? 1955 में। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सी कहानी मार्कंडे की नहीं है? क्या उत्तर जाएगा? वेरी गुड, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर डी, मुर्दा सराय। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर इक्यालीस, शिव प्रसाद सिंह का कहानी संग्रह इनमें से कौन सा है? विकल्प देखिए, महुए का पेड़, मुर्दा सराय, तीन निगाहों की तस्वीर या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए बताएं इसका क्या उत्तर हो जाएगा। इसका उत्तर जाएगा विकल्प नंबर बी, मुर्दा सराय। ठीक है। अच्छा ये भी बता दीजिए, तीन निगाहों की तस्वीर किसकी रचना थी? जल्दी बताएं, तीन निगाहों की तस्वीर किसकी थी? मन्नू भंडारी, वेरी गुड। जानवी कहानी के लेखक का नाम बताएं। भीष्म साहनी, कमलेश्वर, जैनेन्द्र या फिर अमरकांत जी। जल्दी से उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। जानवी कहानी के लेखक कौन है? जैनेन्द्र जी। ठीक है, विकल्प सी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित कहानियों और कहानीकारों की सूची को सुमेलित करते हुए सही विकल्प चुने। देखिए, वापसी कहानी किसकी थी? जल्दी से बताएं, वापसी कहानी किसकी थी? वापसी कहानी, वापसी किसकी हुई? उषा जी की। किसकी हुई वापसी? किसकी हुई? उषा जी की। बहादुर, बहादुर किसकी रचना थी? जल्दी से बताएं, बहादुर किसकी थी? जो अमर हैं, ठीक है, वही बहादुर हैं। चीफ की दावत किसकी है? चीफ की दावत भीष्म साहनी जी की। टूटना राजेंद्र यादव जी। किसके पति थे राजेंद्र यादव जी? जल्दी से बताएं। B C D A, very good. जल्दी से बताएं, राजेंद्र यादव जी किसके पति देव थे? अगला प्रश्न देखिए, तीसरी कसम एवं लाल पान की बेगम नामक कहानियों के लेखक का नाम बताएं। तीसरी कसम और लाल पान की बेगम मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी, अच्छे से कर लीजिएगा। मन्नू भंडारी जी के, बिल्कुल। मार्कंडे, कमलेश्वर, फणीश्वर नाथ रेणु या फिर उषा प्रियंवदा। क्या उत्तर जाएगा? रेणु जी, बिल्कुल। क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर सी, फणीश्वर नाथ रेणु जी। होगी जय होगी जय है पुरुषोत्तम नवीन नामक कहानी की लेखिका कौन है? सूर्यवाला, उषा प्रियंवदा, मन्नू भंडारी या फिर कृष्णा सोबती। जल्दी से बताएं। देखिए, ये रचना आपने कृष्णा सोबती की तो नहीं पढ़ी होगी, ना ही मन्नू भंडारी की। अब ए और बी में से देखिए क्या हो जाएगा। वेरी गुड, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर ए, सूर्यवाला जी। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन नई कहानी आंदोलन से नहीं जुड़ रहा? जल्दी से बताएं। जैनेन्द्र, कमलेश्वर, मोहन राकेश, अमरकांत जी। कौन नहीं जुड़ा रहा? विकल्प नंबर ए, जैनेन्द्र जी, ठीक है, विकल्प ए सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, राजा निर्बंसिया और तलाश कहानी का लेखक मोहन राकेश, कमलेश्वर, राजेंद्र यादव या फिर निर्मल वर्मा जी। जल्दी से बताएं, क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर बी, कमलेश्वर जी, ठीक है, क्या हो जाएगा? कमलेश्वर जी। अगला प्रश्न देखिए, कहानियों एवं कहानीकारों की सूची से सुमेलित करते हुए सही विकल्प चुने। जिंदगी और जोंक मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है, किसकी है जी? जिंदगी और जोंक किसकी है? जल्दी से बताएं।
वेरी गुड, किसकी है? प्रश्न नंबर 48 देखिए, जल्दी से उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा? जिंदगी और जोक किसकी है? जल्दी से बताएं। पहले का तीसरा अमरकांत, वेरी गुड। छुट्टी का दिन क्या हो जाएगा? छुट्टी का दिन किसकी थी? उषा जी की, ठीक है, उषा जी बहुत ज़्यादा छुट्टियां मना रहे हैं। मिस पाल जी, ठीक है, मिस पाल किसकी है? मोहन राकेश। कर्मनाशा की हार शिव जी के पूजा के द्वारा, ठीक है, क्या हो जाएगा? जिंदगी और जोक अमरकांत, छुट्टी का एक दिन उषा प्रियंवदा जी, मिस पाल मोहन राकेश और कर्मनाशा की हार शिव प्रसाद सिंह, ठीक है, शिव प्रसाद सिंह। अगला प्रश्न देखिए, सच यही है कहानी की लेखिका कौन है? सही उत्तर जाएगा विकल्प नंबर ए, मन्नू भंडारी जी की है, यही सच है। चलिए इस सेशन का अंतिम प्रश्न है, इनमें से कौन सा कहानी संग्रह मन्नू भंडारी जी का नहीं है? यही सच है, त्रिशंकु, डार से टूटी या फिर मैं हार गई। वेरी गुड, चलिए क्या उत्तर हो जाएगा? डार से टूटी, ठीक है, बाकी यही सच है, त्रिशंकु और मैं हार गई, ये सभी किसकी थी? मन्नू भंडारी जी की। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।